एलविश यादव और मुनवर फारुकी दोनों ये सोशल मीडिया की ऐसी हस्तिया है जिनका विवाद और संग गहरा नाता रहा है नमस्कार मैं दिती फॉजदार आप देख रहे हैं हमारे साथ दरनगरी मीडिया यहां हम आज एलविश यादव और मुनवर फारुकी के वाइरल वीडियो के बारे में बात करेंगे बीते दिनों ही दोनों का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हुआ था जिसमें दोनों की बॉन्डिंग देख ट्रोल्स का माता ठनक गया इसके साथ ही एलविश यादव हाली में एक या दो नहीं बलकि तीन बड़ी कॉंट्रवर्सी में फसते हुए नजर आये थे कुछ समय पहले उन पर रेफ पार्टी में सापो के जहर की तसकरी करने का आरोप लगाया गया था इसके बाद उनका मेक्स्टन उर्थ सागट हाकूर को पीटने का एक वीडियो भी सामने आया था इसके अलाबा वो एक और विवाद में फस गए थे और वहाए स्टेंड़ अप कमेडियन मुनवर फारुकी संग उनकी दोस्ती इंडियन स्ट्रीट प्रीमेर लिग के दोरान एलविश और मुनवर के कई वीडियो सामने आये थे जिन में से देखा गया कि एक दूसरे के साथ वो फूब मस्ती करते वे दिखाई दे रहे थे जिसके बाद यूजर्स ने उनके मुनवर संग बढ़ती दोस्ती को लेकर ट्रोल्स किया था और उनके धरम पर भी तंज कसा था अब इस पूरे मामले पर एलविश ने अपनी प्रत्रकिया जाहिर की यूटिवर एलविश यादव ने हाली में अपने एकसकान ट्विटर पे दो ट्विट पोस्ट के इसके साथ ही उन्होंने ये भी लिखा पहले ट्विट में कि ये ट्विट उन लोग के लिए है जिन्होंने मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी और अभी भी उन्हें लगता है कि मैंने मुनवर फारुकी को गले लगाया बलकि साफ़ पता लग रहा है कि मैं बता भी चुका हूँ मैंने उन्हें आउट किया था उसके बाद मैंने उन्हें चिडा कर बोला था कि मज़ा आ गया फिर भी लोग उसके पीछे का मतलब नहीं समझ पा रहे हैं एलविश यादव को गुस्सा यहीं पर शांत नहीं हुआ उन्होंने उनके हिंदू होने पर सवाल करने वाले ट्रोल्स को भी मूत और जवाब दिया एलविश यादव ने लिखा कि मैं उन लोगों को बोलना चाहूंगा कि मुझे हिंदू होने के लिए प्रूफ देने की जरुवत नहीं है आप सब जानते कि मैंने हिंदूों की आवाज उठाने के लिए क्या किया है और क्या नहीं किया अगर आपको नहीं समझाता है तो मुझे दिल से खेड है करपा किसी के कहने से मैनुपलेट ना हुए आपको वदा दे कि जब मुनवर बिग बॉस की घर में थे उस दोरान भी एलविश सक उनके मनमटाफ की खबरे सामने आई थी ऐसा कहा जोरा था कि एलविश नहीं चाहते थे कि ट्रोफी मुनवर वारोकी के हाथ में आए आज के लिए बस इतने ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रही हमारे चनल दनकदी मीडिया के साथ धन्यवाद